हेलो friends, मैं Zaheer Khan LCD LED TV trainer Mumbai से। friends, आज का जो video है वो इस बी एलईडी टीवी के ऊपर है और इस video में ख़ास बात यह है कि इस व्यू का एलईडी टीवी के अंदर जो mother board यूज हुआ है वो तिकोन बेस है। mother board के अंदर ही तिकोन बना हुआ है और BOE का panel है। तो आज इसी टीवी के अंदर हम लोग universal board market वाला लगाएंगे और इस panel के साथ में कौन सा तिकोन मैच होगा उसकी जानकारी मैं आपको इस video में दूंगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बोर्ड का number T P dot V S T fifty nine T dot P V seven six eight ये इस बोर्ड का नंबर है और इस बोर्ड के अंदर जो है आपका तिकोन भी बना हुआ है, आप देख सकते हैं। आइए आपको नज़दीक से मैं दिखाता हूँ। तो उम्मीद है कि अभी आप बराबर देख पा रहे होंगे। तो इस mother board के अंदर तिकोन बना हुआ है इनबिल्ट। तो क्या होता है कि या तो आप सेम बोर्ड डालिए या universal board के साथ में इसमें जो panel लगा है उसके मैचिंग का तिकोन लगाइए और उसके बाद कोई भी universal board लगाइए। तो friends, इसमें जो मेन आईसी है यही फॉल्टी है, इसका रैम ख़राब है और सेट जो है स्टैंड बाई से रिलीज नहीं हो रहा था। कंफर्म करने के बाद पता चला कि इसका मेन आईसी ही ख़राब है और यह एक टेक्नीशियन जॉब था। तो जो टेक्नीशियन ने टीवी मुझे लाया था दिखाने के लिए, तो ऑलरेडी वो पूरी मेहनत कर चुका था, बोर्ड को रिपेयर करने की पूरा कोशिश किया था। लास्ट में वो मेरे पास लाया था और दिखाया, तो मैंने भी उसको कंफर्म करके दिया कि इस आईसी में रैम का सेक्शन जो होता है वो ख़राब हो चुका है और अब आईसी बदले या बोर्ड बदले। तो हुआ कि इसमें बोर्ड ही चेंज कर देते हैं। तो मसला ये आ रहा था कि इस बोर्ड को चेंज करेंगे तो फिर इसके साथ में जो है हमें कोई ना कोई एक तिकोन लगाना पड़ेगा। तो इसमें कौन सा तिकोन मैच होगा उसके लिए हमें जो है इस सेट में जो पैनल लगा हुआ है उसका नंबर देखना पड़ेगा। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि इस सेट में पैनल कौन सा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये दो कप वाला पैनल है और इसका मैं आपको नंबर भी दिखाता हूँ नज़दीक से। तो आपको और नज़दीक से थोड़ा सा दिखाता हूँ। अभी आप देख सकते हैं BOE का पैनल है। इसको कोई बोएप बोलता है, कोई BOE बोलता है। और पैनल का जो नंबर है वो HV320WHB-N81 लिखा हुआ है। और friends ये इसका एक कॉफ है। तो आइए आपको मैं पूरा स्केलर PCB दिखाता हूँ नंबर के साथ में। तो इस स्केलर PCB में कॉफ के अलावा जो है आपको तीन आईसी और देखने को मिलेगा। एक कॉफ के पास था, एक यहाँ एलवीडीएस केबल के पास में है और ये आपका एलवीडीएस स्ट्रिप हो गया। और उसके बाद से जो है आपको स्केलर में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे भी आपको नंबर दिखाई देगा जहाँ पे 32 HD लिखा हुआ है। उसके बाद से आपका दूसरा कॉफ। तो friends ये दो कॉफ का पैनल है और BOE का पैनल है। तो आपको मैंने पूरा स्केलर PCB इसका दिखा दिया है। और अब जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है एलवीडीएस केबल के पास में जो है त्रिकोण बना हुआ है। friends जो बोर्ड आप देख पा रहे हैं अभी, ये यूनिवर्सल combo mother board है। और इस बॉक्स में से मैंने जो है बोर्ड पहले ही निकाल के अपना सेट के ऊपर रख दिया है। इस बोर्ड का ही ये बॉक्स है जो मार्केट से साथ में आता है। तो बोर्ड उसमें से निकाल के मैंने जो है यहाँ आप देख पा रहे होंगे, जस्ट अभी रखा ही हुआ है, अभी फिटिंग वगैरह बाकी है। तो आइए इस बोर्ड का नज़दीक से नंबर दिखाता हूँ आप सबको। ये T P fifty three U seventy three dot two है। तो ये जो है बोर्ड मैं पहले ही आप लोगों को दिखा चुका हूँ, इसके ऊपर एक video बना चुका हूँ ऑलरेडी। तो इस बोर्ड का डीप में तो मैं कोई जानकारी नहीं दूंगा, लेकिन उस बोर्ड के साथ साथ इस पैनल पे कौन सा t.con लगा के और यह बोर्ड लगाया जा सकता है उसकी मैं आपको यहाँ पे पूरी जानकारी देता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे यहाँ पे t.con के ऊपर जो है नंबर लिखा हुआ है।
और यही तिकोन जो है इसमें इंस्टॉल करेंगे। तिकोन के बैक साइड में आप देखेंगे तो ये किस किस पैनल के नंबर पे सपोर्ट करेगा वो आपको यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ दिखाई दे सकता है। तो जो हमारा पैनल था उसको ये तिकोन जो है सपोर्ट करता है और ये मार्केट में अवेलेबल है, मेरे पास भी मिल जाएगा अगर आप लोग को ज़रूरत होगा। अगर आप इस तिकोन को मंगाना चाहते हैं तो मुझे कॉल करके बोल सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे यह तिकोन मंगा सकते हैं। यह अवेलेबल है मेरे पास भी। और यहाँ पे आप एक बार जो है देख सकते हैं और चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी आप लोग लेके रख सकते हैं ताकि जो है आपको कभी भी फ्यूचर में ज़रूरत पड़े तो ये पैनल के नंबर के साथ में जो है आपका ये तिकोन का इमेज आप रख रखेंगे तो आपके काम आएगा। यही सोच के मैंने जो है यहाँ पे पैनल के पास तिकोन को रख के और इसका वीडियो बनाया है ताकि आप लोगों को ज़्यादा आसानी हो आगे। आप लोग अगर इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो आपको पैनल नंबर के साथ साथ तिकोन का नंबर भी मिल जाएगा और फ्यूचर में आप आसानी से जो है इस पैनल के साथ में जो है कोई भी universal board इस तिकोन के मदद से लगा सकते हैं। friends, yah video डब करते समय बहुत ज़ोर की बारिश आ गई थी, उसकी आवाज़ आप लोग वीडियो में सुन सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि अभी बोर्ड का मैंने फिटिंग कर दिया है, अब आगे इसमें एलवीडीएस का कनेक्शन करेंगे। तो friends, ये video देखते देखते अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अब तक तो सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर दें ताकि मेरा आने वाला हर video आपको समय से देखने को मिल सके। और अगर आप पहले से ही सब्सक्राइब कर चुके हैं इस चैनल को तो इस video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। friends, आप लोग video को जितना लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, उतना हम लोग का हौसला बढ़ता है और video नया नया बनाने का मन होता है ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे सकें। नई नई मार्केट में जो बोर्ड आए हैं या और भी इंफॉर्मेशन है उसकी जानकारी आपको video के माध्यम से दें। तो friends, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बोर्ड का फिटिंग स्टार्ट कर दिया है। अभी जो है ओरिजिनली इसका सेंसर का वायर और की का जो है हमने इस बोर्ड के साथ में कनेक्ट कर दिया है, एलवीडीएस लगा दिया और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि तिकोन को भी फिक्स कर दिया है।
आपको भी इसी तरह से जो है जहाँ पे भी साइड में जगह मिले वहाँ पे डबल टेप के माध्यम से आप तिकोन को फिक्स कर सकते हैं। छोटा सा बोर्ड है और कोशिश ये करें कि चार में से कोई एक जगह पे कोई एक स्क्रू आप फिक्स कर दें, ताकि फ्यूचर में जो है टेप गर्म होने के बाद अगर छोड़े भी तो आपका तिकोन जो है गिरे नहीं। तो देख पा रहे होंगे कितना बेहतरीन फिटिंग हो गया है यहाँ पे। और friends, अगर आप L C D L E D T V की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो मुझसे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मेरा नंबर रहता है, वहाँ से भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं L C D L E D T V की कोर्स करने के लिए। और नेक्स्ट मंथ में मेरा जबलपुर में L C D L E D T V training seminar है तीन दिनों का। तो अगर आप लोग जबलपुर में ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो मेरे ऑर्गेनाइज़र को कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने सेट को ऑन कर दिया है और इसमें फर्स्ट क्लास ब्लू बैक आ गया है, डिस्प्ले आ गया है फर्स्ट क्लास। सिर्फ इसमें मिरर का फॉल्ट है अभी, तो वो हम जो है इसका यह है रिमोट, इसके माध्यम से इसका सर्विस मोड ओपन करेंगे। और friends, ये एसबी का बोर्ड है और इसका जो सर्विस मोड है वो मेनू वन वन फोर सेवन है। तो जैसे ही आप मेनू वन वन फोर सेवन प्रेस करेंगे आपको फैक्ट्री सेटिंग ओपन होके मिल जाएगा। और ये जैसे कि आप अक्सर देखते हैं कि पैनल सेटिंग में जाने के बाद हमें बैकलाइट का सेटिंग, टीआई मैप का रहता है, एलवीडीएस का सेटिंग रहता है, एवी पोर्ट का सेटिंग रहता है और मिरर का रहता है। तो हमें सिर्फ इसमें मिरर करना है। जैसे कि देखिए आप मिरर ऑफ था, ऑन किए तो हमारा जो है डिस्प्ले के हिसाब से जो है हमारा सेटिंग हो गया। बोर्ड को हमने जो है यहाँ पे मैचिंग करा दिया है। अभी इसमें जो मिरर का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। और उसके बाद से अब हम जो है इसमें अगर चाहें तो और भी जो है रिक्वायरमेंट जो भी लगे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकलाइट जो है थोड़ा डल जल रहा था, तो बैकलाइट जो है बेहतरीन आवे उसके लिए जो है हम यहाँ पे आपको वेरिएशन करके दिखा रहे हैं बैकलाइट के सेटिंग में जा कर के। तो इसी तरह से आप भी जो है बैकलाइट का सेटिंग आप इसको पैरामीटर को जो है कम ज़्यादा करके और आप को जहाँ पे सही लगता है कि आपका स्क्रीन यहाँ पे परफेक्ट दिख रहा है, आपका पिक्चर यहाँ परफेक्ट आएगा, तो उतने सेटिंग पे आप रख सकते हैं। तो उसके बाद से आप मेनू को दो बार प्रेस करेंगे तो आप बैक आ जाएंगे, सर्विस मोड से बाहर आ जाएंगे।
और अब यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा टीवी के हिसाब से जो है मेनू आने लगा है। अब हमें अगर इसमें और भी कुछ जो है सेटिंग करने की ज़रूरत है तो हम कर सकते हैं। जिससे कि यहाँ पे देखिए हम जो है पावर ऑन लोगो जो है ऑफ है, तो उसको जो है चेक कर रहे हैं कि हमारे टीवी के हिसाब से कोई इसमें लोगो है या नहीं है। तो हमारा टीवी था व्यू का, तो इसमें व्यू का लोगो नहीं है, इसलिए हम पावर ऑन लोगो को ऑफ ही छोड़ देंगे, क्योंकि अगर सेम ब्रांड का लोगो होता तो उसको ऑन कर देते। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर परफेक्ट आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है इस टीवी में। तो friends उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। और अगर video पसंद आया है तो आप जिस भी ग्रुप में हैं वहाँ शेयर करें और लाइक मैक्सिमम जितना हो सके उतना लाइक करें। और अगर आप L C D L E D T V की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो शॉर्ट टाइम का कोर्स रहता है। ZM institute के नाम से मेरा मुंबई में L C D L E D T V की ट्रेनिंग चलता है, जो आपका चार दिन, छः दिन, आठ दिन, दस दिन, पंद्रह दिन और एक महीने का होता है। उसके अलावा अलग-अलग शहरों में सेमिनार भी चलता है, जैसे अभी आने वाले वक्त में जबलपुर में हमारा L C D L E D T V के सेमिनार होने वाला है।
Thanks for watching friends.